इस्राइल गाजा युद में अब पर्माणू बम की एंट्री हो गई है इस्राइल के पास दश्कों से पर्माणू हतियार है लेकिन इस्राइल अर्से से अपने पर्माणू हतियारों पर खुल कर बोलने से बचता आया है लेकिन दावा किया गया जाता है कि इसराइल का सिर्फ एक परमाणू बम गाजा की पूरी आबादी को भाब बना करो रहा सकता है परमालो हमले का विकल्प नमबर दो परमालो हमले का विकल्प नमबर दो परमालो हमले का विकल्प नमबर चर्ड परमालो हमले के इस चारो विकल्प में से किसी एक विकल्प का इस्तिमाल अगर इसराइल ने किया तो वो होगा जिसे देखकर पूरी दुनिया दहल जाएगी अगर इसराइल घाजा की जन में नियूपलियर अजैक का नमबर आखिया तो मिडल इस्त की तस्वीर पूरी तरह से बदल जाएगी घाजा में अगर इसराइल में परमाणू बम गिरा दिया तो पूरा का पूरा घाजा वीरान हो जाएगा वहां की धर्ती बंजर हो जाएगी घाजा में विकले मलबे में एक ऐसी आग लगेगी जिससे सब कुछ भाप बन जाएगा उस परमाणू हमले के आगे इसराइल की दरब से घाजा में हो रहे है ये धमा के भी बहुत चोटे सा बित होंगे ऐसा हम क्यों कह रहे हैं इसकी कई ठोस वज़े है परमाणू धम की नंबर एक इसराइल के मंत्री अमिहाई एलियाहू ने घाजा पर परमाणू बम से हमला करने का भी विकल बता कर खलबली मचा दी है परमाणू धम की नंबर थी इसराइल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहू ने प्रड़ किया है कि इसराइल इरान को परमाणू बम से दूर रखने के लिए पूरी ताकत लगा देगा लेकिन अपने मंत्री अमिहाई एलियाहू के घाजा पर परमाणू बम से हमला करने वाले बयान पर बेनमिन नेतन याहू ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है नेतन याहू ने घाजा पर परमाणू बंब से हमले के विकल्प को सिरे से खारिच कर दिया है नेतन याहू का कहना है अमियाही एलियाहू का बयान वास्तुविक्ता पर आधारित नहीं है मश्यूर वेबसाइट इस्रेयल 365 के मुताबिक इस्रेयल ने परमाडू हत्यारों को लेकर 1948 से ही एक पॉलिसी बना रखी है उसी पॉलिसी को अमल बेलाकर इस्रेयल ने दुनिया के सामने ना तो परमाडू हत्यार होने की बात कबूली है और ना ही इससे इंकार किया है इस्रेयल के परमाडू हमले के विकलब को कोरी कलपना करार दिया है वहीं इस्रेयल के मंत्री के परमाडू हमले वले बायान पर रूस ने सवाल खड़े कर दिये है रूस ने कहा है कि इस्रेयल को अपनी न्यूक्लियर स्टेटस बदानी होगी क्योंकि इस्रेयल के मंत्री का बयान कई सवाल खड़े करता है ऐसा पहली बार नहीं है जब इस्रेयल की तरब से परमाणू धम की आई है हाल ही में घाजा युद्ध के शुरुवात के वर्द इस्रेयल के एक सांसद में अपनी सरकार से हमास के खिलाफ युद्ध में परमाणू हथियारों के इस्तिमाल पर विचार करने की सलाह देने वाले इस्रेयली सांसद का नाव टाली गोटलिव है गोटलिव ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर लिखा है कि हमास से निपटने के दौरान इस्रैल को निर्दई होने की जरूरत है टाली गोटलिव ने अपनी पोस्ट में लिखा है कि वल एक विस्पोग जो मध्यपूरों को हिला देगा इस देश की गरिमा, ताकर और सुरक्षा को बहाल करेगा ये प्रलय का दिन शूमली का समय है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर टाली गोटलिव ने इस्रैल के जरिको मिसाइल का जिर्द गिया है आपकी जानकारी के लिए बता दे जहरिको मिसाइल से इसरैल चाहे तो परमाणू हमला भी कर सकता है इसरैल को लेकर दावा किया जाता है कि अपनी मिसाइलों की जरिये वो सिर्फ गाजा या फिलिस्टीन ही नहीं मिडल इस्ट के किसी भी देश पर परमाणू हमला बोल सकता है। इस्रैल की परमाणू मेसाइल ठीक ऐसे ही धुआ उडाती। आस्मान को अपनी आग से जलाती होई, अपने लक्ष की ओर बढ़ चलेगी। इस्रैल के टार्गेट पर सर्वनाश का शोर भूंज उठेगा। वहां की तज़्वीर ठीक वैसी दिखेगी जैसे बरसों पहले जापान के हिरोशिमा और नागा साकी में देखी थी। पूरी दुनिया को ये यकीन है कि इस्रैल के पास परमाणू हत्यारों का जखीरा है। माना जाता है कि इस्रैल समंदर से लेकर जमीन तक से मार करने वाले परमाणू हत्यारों से लेस है। लेकिन इसका ऐलान कर एजरेल अपने दुश्मनों को अपनी ताकत का अंदाजा नहीं लगने देना चाहता सवाल है एजरेल ने दुनिया के सामने कभी ये क्यों नहीं माना कि उसके पास एटमी हथियार है परमाणू हथियारों पर नजर रखने वाली एक एजेंसी के रेपोर्ट बताती है कि इसके पीछे दो खास वजगे है पहली वज़े, NPT पर दस्तकत, अगर एजरेल ये मान लेता है कि उसके पास परमाणू हत्यार है, तो उसे परमाणू अप्रसार संधी पर दस्तकत करने पड़ेगा दूसरी वज़े ये है कि हो सकता है कि परमाणू हत्यार चिपाने के जुर्म में इजरेल पर कुछ पाबंदियां भी लगा दी जाए तीसरी वज़े जाँच की आशंका है, क्योंकि अगर एजरेल ने परमाणू हत्यारों के मौजूदगी की बात मानी तो उसे परमाणू ठिकानों को जाँच के लिए खोलना पड़ेगा यही वज़े है कि इजरेल अपने परमाणू कारिक्रम के बारे में जानकारी साधा नहीं करता ऐसी में उसके पास कितने हत्यार है, इसका आकलन लखाना मुश्किल है लेकिन दुनिया भर के परमाणू हत्यारों पर नजर रखने वाली संस्था स्टॉक होम इंटरनाशनल पीस रिसर्च इंस्ट्यूट की एक रिपोर्ट के मुठाबे इसरेल के पास करीब 90 परमाणू हत्यारों का ज़खीरा है इन में से 30 ग्रेविटी बम ने जिनने लड़ाकों विमानों के जरिये निर्शानी पर दिराया जा सकता है पचास परमाणू बम जेरिको बैलेस्टिक मिसाइल पर लगाया जा सकने वाले बम तावे के मताबिक इसरेल छेट डॉल्फिन क्लास की पंडुपियों से भी परमाणू हमला बोल सकता है माना जाता है कि ये बम येरुशलम के नजदी एक सैनने अड़े की गुफाओं में मोबाईल लॉंचर्स के साथ रखे गए है हम आपको इसरेल के सभी परमाणू ठिकानों की सधीक लोकेशन बताने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले इसरेल के नियोक्लियर पावर से जोड़े रहस से को जान लीची है FSA यानि Federation of American Scientist के मतापने इसरेल के पास करी 980 किलोग्राम क्लूटोनियूम का भंडार है जिससे वो 170 से 278 परमाणू बम बना सकता है रही बाद घासा पर परमाणू अचाए तो अगर परमाणू हमला करना ही हुआ तो इसरेल इसे अपने बड़े परमाणू बमों के बजाए छोटे परमाणू बमों से अन्जाम देगा जिसे हत्यारों की भाषा में टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन दा जाए